हेलो दोस्तों welcome to WebByte. तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे हॉटस्टार की वेब सीरीज ह्यूमन के बारे में। Starring Shefali Shah Gaurinath, Kirti Kulhari Saira Sabharwal, Ram Kapoor as Pratap Munjal, Aditya Srivastava या फिर हमारे सीआईडी के Abhijeet S Ashok Vaidya, Indranil Sengupta S Neel, Vishal Jethwa S Mangu, Ridhi Kumar S Deepali, Atul Kumar Mittal S Snehal Reddy, Gaurav Dwivedi S Vivek Shekhawat, Shruti Bapna S Sucheta Shekhawat, Seema Biswas S Romama, Pranali Ghoghare S Meena या फिर मंगू की बहन और आंसर सैयद एस शालिनी, जिनको आपने इससे पहले सीआईडी में पूर्वी के रोल में देखा होगा। इस वेब सीरीज के राइटर हैं मोजेस सिंह और ईशानी बनर्जी और इसके प्रोड्यूसर और डायरेक्टर हैं मोजेस सिंह और शेफाली शाह के पति विपुल शाह, जो आंखें नमस्ते लंदन, सिंह is king जैसे ब्लॉकबस्टर फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। तो चलिए अब इसके स्टोरी या फिर plot के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो कहानी कुछ ऐसा है कि शेफाली शाह उर्फ डॉक्टर गौरीनाथ एक बहुत ही मशहूर न्यूरो सर्जन है और वो अपने पति राम कपूर उर्फ प्रताप के साथ मिलकर भोपाल में मंथन नाम के एक बहुत ही बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल को चलाती है। शादीशुदा होने के बावजूद ये दोनों ओपन मैरिज का कॉन्सेप्ट फॉलो करते हैं, मतलब सिर्फ नाम के लिए ही ये लोग पति पत्नी हैं और काम के लिए ये लोग दूसरों के साथ अपना टाका भिराते हुए दिखते हैं। अब चाहे ये दोनों एक दूसरे से प्यार ना करते हो, लेकिन एक चीज़ ऐसा है जो इन दोनों को अपने आप से भी ज़्यादा प्यारा है और वो है पैसा और स्टेटस, और इसी की वजह से ये दोनों अब तक साथ में हैं। दूसरी तरफ है आदित्य श्रीवास्तव उर्फ अशोक, जो वायु फार्मा नाम के भोपाल के ही एक बहुत बड़े मेडिसिन कंपनी के मालिक हैं। वो शेफाली शाह के साथ मिलकर कैंप्स के जरिए लोगों को कुछ पैसे देकर इलीगल तरीके से अपने एक फॉल्टी ड्रग्स का उनके ऊपर ट्रायल कराते हैं, ताकि वो लोग इसके साइड इफेक्ट्स को छुपाकर जल्द से जल्दी इसे इंटरनेशनल मार्केट पे हाईएस्ट रेट पर बेच सके। मतलब ये लोग किसी भी दवाई को अच्छी तरीके से रिसर्च करके डेवलप करने से पहले ही उसे गरीब लोगों के ऊपर गिनी पिग्स की तरह इस्तेमाल करते हैं और पॉलिटिशियन और हेल्थ अथॉरिटीज़ को पैसे खिलाकर उसकी फेक रिपोर्ट बनाकर उसे मार्केट में बेच देते हैं। अब इतना सब गड़बड़ घोटाला करने के बाद भी डॉक्टर गौरीनाथ को चैन नहीं है, क्योंकि उनको मंथन से भी बड़ा एलिजर नाम का एक स्टेट ऑफ द आर्ट और इंडिया का सबसे बेस्ट हॉस्पिटल बनाना है, क्योंकि मंथन उनको अपने दादाजी और फैमिली से मिला था, जो फैमिली उनकी अपनी नहीं है या फिर जिस फैमिली ने उनको कभी भी नहीं अपनाया, तो वो एलिजर के जरिए अपनी खुद की लेगेसी बिल्ड करना चाहती हैं, जो सिर्फ उनका अपना होगा और जिसका उनके फैमिली के साथ कुछ भी लेना देना नहीं होगा। अब यहाँ पर एंट्री होती है कीर्ति कुल्हारी उर्फ डॉक्टर सायरा सबरवाल की, जो एक टैलेंटेड कार्डियक सर्जन है और जो डॉक्टर गौरीनाथ के पर्सनल रिकमेंडेशन पे मंथन ज्वाइन करती है। अब धीरे धीरे कीर्ति कुल्हारी शेफाली शाह उर्फ डॉक्टर गौरी के चहेती बनती जाती हैं और उनके हर पार्टी और फंक्शन में एक साथ दिखाई देने लगती है। अब डॉक्टर गौरीनाथ को ये अच्छी तरीके से पता है कि कीर्ति कुल्हारी एक लेस्बियन है, तो वो इस बात का फायदा उठाकर उनको अपने चिकनी चुपड़ी बातों में फंसा लेती हैं और उनके साथ एक झूठ मूठ का प्यार का नाटक करने लग जाती है। अब इन सब के पीछे एक रीज़न है, क्योंकि मंथन के एक board member doctor Snehal Shinde, जो मंथन के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट के हेड हैं और जिन्होंने डॉक्टर गौरी के साथ मिलकर मंथन को सक्सेसफुल बनाया, वो नहीं चाहते कि मंथन का कोई भी फंड्स या फिर पैसा डॉक्टर गौरी के ड्रीम प्रोजेक्ट एलिजर के लिए इस्तेमाल हो, तो उनको मंथन से हटाने के लिए डॉक्टर गौरी कीर्ति कुल्हारी को मंथन में लाती हैं और उनको इतना इंपॉर्टेंस देने लगती है। इधर विशाल जेठवा उर्फ मंगू और प्रणाली एस मीना दोनों भाई बहन हैं जो भोपाल के एक बस्ती में रहते हैं और वो कुछ पैसे कमाने के लिए बायो फार्मा के उसी फॉल्टी ड्रग के ट्रायल में अपने माँ बाप को शामिल कर लेते हैं। अब इसके कुछ ही दिनों बाद उनके माँ के ऊपर इस ड्रग का साइड इफेक्ट दिखने लगता है और सिर्फ उनका माँ ही नहीं बल्कि दूसरे लोगों के ऊपर भी इस ड्रग का खतरनाक साइड इफेक्ट दिखने लगता है और इसे लेकर मंथन और बायो फार्मा में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम खड़ा हो जाता है। तो अब शेफाली शाह मंथन और अपने ईगो को बचाने के लिए किस हद तक जाती हैं? कीर्ति कुल्हारी को जब इस फॉल्टी ड्रग का सच और डॉक्टर गौरीनाथ के असलियत के बारे में पता चलता है तो वो क्या स्टेप लेती हैं और आखिर में इन सब का हसर क्या होता है, ये सब जानने के लिए आपको ये वेब सीरीज देखनी पड़ेगी। तो दोस्तों, ह्यूमन एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर वेब सीरीज है जिसमें मेडिकल फील्ड के डार्क साइड को दिखाया गया है कि कैसे कुछ डॉक्टर्स और मेडिसिन कंपनी सिस्टम को मैनिपुलेट करके सिर्फ अपने फायदे के लिए लोगों का इस्तेमाल करती हैं और जिनके लिए पैसे से बढ़कर इस दुनिया में और कुछ भी नहीं है। इसकी story भोपाल के यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री के गैस ट्रेजेडी के बैकड्रॉप के ऊपर बेस्ड है, जिसमें यह दिखाया गया है कि कैसे कुछ गिने चुने लोग उस ट्रेजेडी को अपॉर्चुनिटी बनाकर बहुत ही अमीर बन गए और एक प्रिविलेज लाइफस्टाइल एंजॉय करते हैं। वही दूसरी तरफ कैसे बहुत सारे लोग आज भी इसके वजह से सफ़र कर रहे हैं, क्योंकि उसके बाद कोई भी बड़ी फैक्ट्री या फिर इंडस्ट्री वहाँ पर नहीं बनी है, तो वहाँ कुछ भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो पाया है और वहाँ के लोग आज भी कोई ढंग का रोजगार या फिर जॉब्स के लिए तरसते हैं। इसमें शेफाली शाह का डॉक्टर गौरीनाथ का जो कैरेक्टर है वो इस वेब सीरीज की जान है और उसमें उनकी एक्टिंग या फिर परफॉर्मेंस भी बहुत ही दमदार है और ये इस वेब सीरीज के सबसे खास बातों में से एक है। उन्होंने एक बहुत ही नेगेटिव और कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर को प्ले किया है जिसमें वो अपने हिसाब से सबको कंट्रोल और मैनिपुलेट करके अपना मकसद पूरा करने के लिए इस्तेमाल करती है। ऐसा कह सकते हैं कि वो इस वेब सीरीज की हीरो है और वही इस वेब सीरीज की विलेन। अब कुछ लोग सोचेंगे कि इसमें डॉक्टर्स को गलत तरीके से दिखाया गया है, लेकिन असल में ये वेब सीरीज डॉक्टर्स के बारे में नहीं बल्कि एक पार्टिकुलर ह्यूमन बीइंग के बारे में है जो एक बहुत ही साइको और एरोगेंट टाइप की इंसान है और जो अपने एम्बिशन को पूरा करने के लिए रिश्ते नाते ये सब कुछ छोड़ के किसी भी हद तक जा सकती है। तो इस वेब सीरीज का सब्जेक्ट बहुत ही सेंसिटिव है और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से हैंडल करके स्क्रीन पर दिखाया गया है। ये थी इस वेब सीरीज के कुछ अच्छी बातें, लेकिन इसमें कुछ खामियां भी हैं, तो चलिए अब उनके बारे में जान लेते हैं। अब इस story का सब्जेक्ट तो बहुत ही अच्छा है और शुरुआत में ये बहुत ही इंटरेस्टिंग भी लगता है, लेकिन दो तीन एपिसोड के बाद ये कहानी एकदम भी आगे बढ़ती ही नहीं है और धीरे धीरे ये बहुत ही बोरिंग और रिपीटेटिव बन जाती है, जिसमें सेम चीज़ों को बार बार घुमा फिरा कर दिखाया जाता है। मतलब अच्छी राइटिंग के कमी के कारण ये कभी भी एक एंगेजिंग story में डेवलप नहीं होता है और इसे ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींच के अननेसेसरीली इतने सारे एपिसोड ज़बरदस्ती बनाए गए हैं और आखिर के एपिसोड में अचानक से एक के बाद एक लोग मरते रहते हैं, ब्लास्ट पे ब्लास्ट होता रहता है, राम कपूर और शेफाली शाह अलग हो जाते हैं, ना जाने और क्या क्या होता रहता है। लेकिन इन सब से डॉक्टर गौरीनाथ और मंथन पे लगे हुए आरोप तो नहीं मिट जाते, तो इन सब के पीछे क्या लॉजिक है वो तो सिर्फ मेकर्स ही बता सकते हैं। इसमें जो बहुत सारे सब प्लॉट्स दिखाए गए हैं वो भी कुछ खास नहीं है, जो कहानी को स्ट्रॉन्ग बनाने की जगह और ज्यादा कंफ्यूजिंग बना देते हैं। जैसे सीमा विश्वास उर्फ रोमामा और उनके अंडर जो लड़कियां दिखाई गई हैं उन लोगों को एक एक्सपेरिमेंटल ड्रग दिया जाता है ताकि वो अपने मेंटल पेन और ट्रॉमा को भुलाकर हमेशा हंसती रहे। लेकिन वो ये सब क्यों या फिर किस लिए कर रही हैं और इसका असली कहानी के साथ क्या लेना देना है, वो आप बस ढूंढते रह जाओगे। इस वेब सीरीज में ये दिखाया गया है कि कीर्ति कुल्हारी का कैरेक्टर बचपन से ही लेस्बियन है, लेकिन वो इस बात को खुद मानने को तैयार नहीं है और हमेशा इस बारे में सबको झूठ बोलती रहती है। अब जब वो छोटी थी तो अपने माँ बाप के डर से इस बात को छुपाती थी, ये तो समझ में आता है, लेकिन इतने पढ़े लिखे इंडिपेंडेंट और सक्सेसफुल हो जाने के बाद और अपने माँ बाप से इतने सालों तक दूर रहने के बाद भी वो क्यों अपने सच्चाई को एक्सेप्ट नहीं करना चाहती, ये आपके समझ में नहीं आएगा। और शुरू से लेस्बियन होने के बावजूद वो क्यों इंद्रनील सेनगुप्ता उर्फ नील के साथ अपने मर्जी से शादी करती हैं और उसके बाद हमेशा उनके साथ बिना बात के झगड़ती भी रहती हैं, ये समझना मुश्किल है। तो उनका कैरेक्टर बहुत ही कॉन्फ्यूजिंग है और वो इस पूरे वेब सीरीज में हमेशा एक कॉन्फ्यूजिंग लुक में दिखती भी हैं। और हाँ, इस वेब सीरीज में जो दिखाया गया है कि कीर्ति कुल्हारी का कैरेक्टर कभी एक लड़की के साथ तो कभी दूसरी लड़की के साथ और कभी डॉक्टर गौरीनाथ के साथ मौका मिलते ही बस शुरू हो जाती हैं, ये भी बहुत ही इलॉजिकल है। अब कीर्ति कुल्हारी एक लेस्बियन है ये बात तो ठीक है, लेकिन एक लेस्बियन होने का मतलब ये नहीं है कि उनके दिल में प्यार या फिर फीलिंग्स जैसे कोई चीज़ नहीं होती और वो लोग खुले सांड की तरह मौका मिलते ही किसी भी लड़की के साथ बस शुरू हो जाते हैं, ये बात गलत है। मतलब वो असल में किससे प्यार करती हैं उसे बिल्कुल भी इम्पोर्टेंस नहीं दिया गया है और उनका कैरेक्टर अगर आप एक लड़के के साथ बदल दे तो उसे आप एक बहुत बड़े ठरकी ही कहोगे। इसमें विशाल जेठवा उर्फ मंगू और उनके फैमिली का जो एंगल दिखाया गया है वो भी बहुत ही अजीब है, जिसके साथ आप रिलेट नहीं कर पाओगे। एक तो मंगू अपने माँ को शुगर होने के बावजूद ड्रग ट्रायल के लिए जबरदस्ती ले जाता है और जब उसकी माँ की मौत हो जाती है तो वो शोक मनाने की जगह हमेशा कॉम्पनसेशन के पैसे की बात करता रहता है और आखिर में एक एलईडी टीवी और दो लाख रुपए मिलने के बाद वो तीनों ऐसे नाचते हैं जिसे देखकर गोविंदा और प्रभुदेवा भी शर्मा जाए। मतलब टीवी क्या मिल गई तो अब लाइफ सेट है। अब मर्दानी टू में विशाल जेठवा का कैरेक्टर एकदम कमाल का था और उसमें उनका परफॉर्मेंस भी एकदम धमाल था, लेकिन इस वेब सीरीज में उनका रोल बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है और उनके टैलेंट को वेस्ट किया गया है। अब अगर एंडिंग की बात करें तो कीर्ति कुल्हारी को आखिर किसने मारा? अब जाहिर सी बात है ये नेक काम शेफाली शाह उर्फ डॉक्टर गौरी ने ही किया है, क्योंकि कीर्ति कुल्हारी उनके ऊपर लगे आरोपों की एक अकेली विटनेस थी। अब अगर दूसरे एंगल से देखें तो कीर्ति कुल्हारी की गर्लफ्रेंड शालिनी भी ये काम कर सकती हैं, जिन्होंने कत्ल के रात को कीर्ति के लिए एक गिफ्ट भेजा था, तो वो शेफाली शाह और कीर्ति कुल्हारी के रिलेशनशिप से जेलस होकर ये काम कर सकती हैं। लेकिन इसके चांसेस बहुत ही कम है, क्योंकि कीर्ति कुल्हारी तो ऑलरेडी शेफाली शाह का सच जान गई थी और उनके खिलाफ हो गई थी। उसके बाद शेफाली शाह उर्फ डॉक्टर गौरीनाथ का क्या हुआ, क्या वो अभी जिंदा है या फिर वो भी टपक गई? तो इसका आंसर है जी नहीं, वो अभी टपकी नहीं और वो कहीं नहीं जाने वाली है, क्योंकि ये पूरा वेब सीरीज उन्हीं के बारे में है और बाकी सारे तो बस सपोर्टिंग रोल में दिखाई देते हैं। ऊपर से इस वेब सीरीज के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर उनके पति खुद हैं, तो उनका इतना मजाल कहाँ कि वो अपने पत्नी के कैरेक्टर को मार दे, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो फिर सीजन टू कैसे बनेगा। दरअसल डॉक्टर गौरी ऐसे पेन किलर्स के ड्रग लेने के बाद हमेशा ही टल्ली होकर सो जाती हैं, जिसे आप इस वेब सीरीज के पिछले एक सीन में भी देख सकते हैं। तो चलिए अब आखिर में इस वेब सीरीज के पेरेंटल गाइडेंस या फिर कंटेंट के बारे में जान लेते हैं, ताकि आप डिसाइड कर सके आप इसे फैमिली या फिर दूसरों के साथ देख सकते हैं कि नहीं। तो ये एक ए रेटेड वेब सीरीज है, जिसमें दूसरे वेब सीरीज की तरह एमसीबीसी टाइप के भर भर के गाली गालौज तो नहीं दिखाया गया है, जो एक अच्छी बात है। लेकिन इसमें कुछ इंटीमेट सीन्स दिखाए गए हैं, जिसमें एपिसोड वन में कीर्ति कुल्हारी का अपने पति के लिए लैपटॉप के सामने एक टॉपलेस सीन, उसके बाद एपिसोड तीन में कीर्ति कुल्हारी के बचपन का एक फ्लैशबैक लेस्बियन सीन और एपिसोड सात में शेफाली शाह और कीर्ति कुल्हारी के कैरेक्टर्स के बीच एक जबरदस्त चुम्माचारी टाइप का सीन दिखाया गया है। तो दोस्तों ये थी हॉटस्टार की वेब सीरीज ह्यूमन के बारे में सारे कुंडली के डिटेल्स। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ और इस वीडियो को देखने के लिए सभी को धन्यवाद।